बच्चों तो कैसे हो आप लोग? यहाँ पर फाइनली मैं चैप्टर फाइव लेके आ चुका हूँ बच्चों, कक्षा नौवीं वालों के लिए ब्रिज कोर्स हिंदी का। ठीक है बच्चों, ही देखे हैं वो जाओ और पिछले वीडियो देख लो। मैंने चारों चैप्टर बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए बच्चों। ठीक है, आज हम चैप्टर पढ़ने वाले बच्चों अब्राहम लिंकन का पत्र अपने पुत्र के शिक्षक के नाम। ठीक है, ये चैप्टर फाइव होगा बच्चों। इसके बाद हमारे कुल तीन चैप्टर और बचेंगे जो मैं जल्द ही आपका कंप्लीट करवा दूंगा। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पे यहाँ पर वीडियो बनाने शुरू करेंगे बच्चों। ठीक है, तो जो बच्चे बिल्कुल नए हैं, ठीक है, वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, क्योंकि त्रैमासिक की हम हंड्रेड परसेंट यहाँ पर तैयारी करवाएंगे बच्चों। ठीक है, और जो बच्चे टेलीग्राम ग्रुप में नहीं जुड़े उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा, वहाँ जल्दी ज्वाइन हो जाइए बच्चों। ठीक है, क्योंकि त्रैमासिक से रिलेटिव सारी इन्फॉर्मेशन हम वहीं पर डालेंगे और पेपर से रिलेटिव या फिर पेपर भी आएंगे तो हम वहीं पर डालेंगे बच्चों। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं बच्चों। अब्राहम लिंकन का पत्र ये पूरा अच्छे से आपको पढ़ना है कम से कम दो बार। अगर दो बार जिन बच्चों ने पढ़ लिया, मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा उसका। ठीक है, वो आसानी से हल कर पाएंगे। ठीक है, तो ये आपको पढ़ना है। ठीक है, अब हाँ आते हैं पूरे क्वेश्चन आंसर के साथ। ठीक है, कार्यपत्रक एक। ठीक है बच्चों, ये तो कुछ नहीं, शिक्षक द्वारा बोले गए शब्दों को लिखना है, इसको छोड़ देना आपको। ठीक है, अब जो इंपॉर्टेंट आता है बच्चों कार्यपत्रक दो। ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, यहाँ से क्वेश्चन बनने वाले हैं बच्चों। ठीक है, ये रियलिटी है। ठीक है, तो क्या है बच्चों, दिए गए शब्दों के अर्थ सहित वाक्य भी बनाना है। तो क्या क्या है बच्चों, पहले मृदुभाषी को हम बोलेंगे मीठी वाणी बोलने वाला, इसका अर्थ हो गया। तो वाक्य क्या बोलेगा, हमें सदैव मृदुभाषी होना चाहिए। ठीक है, सम्मानी का हो जाएगा आदरणीय, इसका वाक्य में प्रयोग क्या होगा, सभी शिक्षक सम्मानी है। नेक्स्ट अविस्मरणीय, ठीक है, ये हो जाएगा स्मरण करने योग्य, तो बचपन के वो दिन अविस्मरणीय थे। ठीक है, इस तरह के तरीके से आप लिख सकते हो। नेक्स्ट फरिश्ता, इसका होता है बच्चों देवदूत, वाक्य में प्रयोग क्या होगा, तुम्हें कोई फरिश्ता ही बचा सकता है। ठीक है, आप अपने मन से भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कैसे भी वाक्य आप मन से बना सकते हो। ठीक है, लेकिन याद रहे ये ये शब्द इसमें आने चाहिए। ठीक है, जब आप वाक्य बनाओ। ठीक है, नेक्स्ट हो जाएगा सहानुभू सहानुभूति, इसका होता है बच्चों अर्थ होता है हमदर्दी, तो उसे सहानुभूति से समझ समझाना, ये इसका वाक्य हो गया। नेक्स्ट क्या है बच्चों, कनखियों, इसका होता है बच्चों अर्थ छिपकर देखना, इसका वाक्य में प्रयोग क्या होगा, सनकियों की कनखियों से हंसकर टाल सके, ये पूरा आपको लिख देना है। ठीक है, ये सारे जो हमने इनका पत्र जो पढ़ा था उन्हीं में से लिया है। ठीक है, अलग से कोई नहीं लिया है। ठीक है, आप जब वो पढ़ोगे ना तो आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट अंतरात्मा का हो जाएगा अंतर्मन, अपनी अंतरात्मा को जगाओ। नेक्स्ट हो जाएगा सनकियो, यानी कि इसका अर्थ होता है महामूर्ख, तो सनकियों से दूर रहे। ठीक है बच्चों, आई होप कि आपको सारा समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चों कार्यपत्रक तीन। ठीक है, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नीचे दिए गए प्रारूप के अनुसार अपने मित्र को जन्मदिन की बधाई देते हुए पत्र आपको लिखना है। ठीक है, तो देखो पत्र भेजने वाला, यहाँ पर आपको एड्रेस डाल देना है, दिनांक आपको डाल देना है, संबंधित यानी कि प्रिय मित्र, अभिवादक, सप्रेम हृदय स्पर्श, ठीक है, पूरा पढ़ लीजिएगा। फिर संदेश क्या है, प्रिय मित्र तुमको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ईश्वर तुम्हें लंबी उम्र दे और तुम अपनी ज़िंदगी में सफल हो, ठीक है। आप अपने मन से भी लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं कि इस टाइप से आपको लिखना है, एग्जाम में भी आ जाए तो आप मन से भी आप लिख सकते हो अपने मित्र को डेडिकेट करके, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा प्रिय मित्र, पत्र लिखने वाले का नाम अंकुश, जो भी एक्स वाई जेड है उसमें दे रखा हो तो वो आप भी लिख सकते हो, जो एग्जाम पेपर में जो नाम आएगा वही आपको लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट आता है बच्चों कार्यपत्रक चार, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। निम्नलिखित चिन्हों के सामने उनके नाम लिखकर वाक्य में भी प्रयोग करना है, ठीक है। तो चिन्ह सबसे पहले प्रश्नवाचक, ये वाला चिन्ह क्या है बच्चों, प्रश्नवाचक। क्या तुम कल स्कूल गए थे, ये प्रश्न पूछा है किसी ने आपसे, ठीक है, तो ये प्रश्नवाचक हो गया। दूसरा क्या है बच्चों, विस्मय या फिर विस्मय यादिवोदक, ठीक है, ये वाला शब्द, तो वाह क्या नज़ारा है, ठीक है, विस्मयवादी हो गया, ठीक है। अर्धविराम, इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, अर्धविराम, ठीक है। तो परिश्रम करो, अर्धविराम लग गया, परीक्षा निकट है, ठीक है, ये हो गया आपका। फिर इसको हम बोलेंगे बच्चों अल्प विराम, ठीक है, इस वाले को अल्प विराम, यानी कि टोपी काली, यहाँ पर अल्प विराम लगा और लाल रुमाल, ठीक है, ये हो गया। फिर इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, निर्देशक, इसको हम निर्देशक बोलेंगे। देखो माता और ये फिर निर्देशक लग गया, माता पिता सम्मानीय, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा ये वाला जो होता है इसको बोलेंगे उद्धरण, ठीक है, इसका यहाँ पर कर दिया मैंने। देखो श्री कृष्ण के सुन वचन अर्जुन क्रोध से जलने लगे, ठीक है, ये आपका चिन्ह यहाँ पर लग चुका है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं कार्यपत्रक पाँच, ठीक है, ये हो गया आपका कार्यपत्रक पाँच, बहुत इंपॉर्टेंट है, सॉरी इसी में है सेकंड पार्ट है इसका। देखो निम्नलिखित वाक्यों में यथास्थान उचित विराम चिन्ह लगाकर वाक्य पुनः लिखिए, ठीक है। तो देखो क्या ये आपका कुत्ता है, तो ये प्रश्नवाचक हो गया, तो हमने यहाँ पर पूरा वाक्य में प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पर लगा दिया, ठीक है। दूसरा देख लो, अरे तुम कहाँ जा रहे हो, तो अरे के यहाँ पर लग गया विराम, फिर प्रश्नवाचक लग गया। नेक्स्ट क्या है आपका, देखो मेरी टोकरी में आम केला सेब आदि फल है, तो आपको क्या करा, विराम चिन्ह आपको लगाना थोड़ा थोड़ा, ठीक है, यहाँ पर विराम लग गया, यहाँ पर लग गया, ठीक है, इस, इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, उसे यह भी सिखाना धोखे से सफलता पाने से असफल होना सम्मानीय, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या यूज़ किया बच्चों, विराम चिन्ह, एक तो विराम चिन्ह यूज हो गया, एक फुल स्टॉप आपका लग गया बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट क्या है बच्चों, दुश्मनों के साथ साथ मित्र भी होते हैं, तो यहाँ पर हाइपन लगेगा, यानी कि निर्देशक वाला चिन्ह लगेगा, ये हमने लगा दिया बच्चों, ठीक है, पूरा कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट में ये वाला हो गया, तो इसमें सिर्फ हमने यहाँ पर विराम चिन्ह लगाया और यहाँ पर बीच में निर्देशक लगाया, ठीक है, ये आपको कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा कार्यपत्रक पाँच, इसमें से क्वेश्चन बनते बच्चों, हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ, त्रैमासिक में यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, तो ये वाले रिक्त स्थान आपको अच्छे से याद कर लेने हैं, ठीक है। देखो दुष्ट व्यक्तियों के साथ साथ आदर्श भी होते हैं, तो आदर्श भी क्या होते हैं, प्रणेता होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट के साथ मित्र होते हैं, किसके साथ, दुश्मनों के साथ मित्र होते हैं। हर विरूपता के साथ भी होती है, क्या होती है, सुंदरता होती है, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है, हार के साथ की खुशियाँ मनाना, यानी कि जीत की खुशियाँ मनाना, ठीक है। धोखे से सफलता पाने से होना सम्मानी, क्या होना सम्मानी, असफल होना सम्मानी, ठीक है। बुरा है कौन है, है कौन, अच्छा है कौन, ठीक है। ये छः में से मैं गारंटी बोल रहा हूँ कम से कम दो तो एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो ये आपको अच्छे से रट लेना है, ठीक है, अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं कार्यपत्रक छः, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको पूछे जाएंगे, ठीक है। मिलते जुलते अर्थ के युग्म बनाइए, चुपचाप, लंबा चौड़ा, ठीक ठाक, दुख सुख, आचार विचार, आस पास, उछल कूद, तन बदन, खेती बाड़ी, जैसे तैसे, ठीक है। I hope कि आपको पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये चीज़ें आपको अच्छे से पढ़ पढ़नी है बच्चों, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा कार्यपत्रक सात। देखो, अपने मित्र को प्राणीय सूची में प्रथम स्थान प्राप्त करने पर बधाई पत्र आपको लिखना है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। प्रिय मित्र, जो भी नाम है वो लिख देना है इसने, ठीक है। प्रिय मित्र, मुझे पता लगा कि तुमने कक्षा दसवीं की परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण कर ली है। यह समाचार पढ़ते ही मेरा मन प्रसन्नता से भर उठा। इस सफलता के लिए मेरी ओर से हार्दिक बधाई। ईश्वर तुम्हें जीवन की हर परीक्षा में सफल करे। अपने माता पिता को मेरा चरण स्पर्श कहना, ठीक है। यहाँ पर तुम्हारा मित्र जो भी नाम आएगा वो आपको लिख देना बच्चों। तो इस टाइप से आप कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप लिख सकते हो, अपने मन से भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ज़रूरी नहीं कि ऐसा कैसे आपको छापना है, अपने मन से थोड़ा इधर उधर करके भी आप लिख सकते हो बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर ये चैप्टर पे फिनिश हो गया है बच्चों। नेक्स्ट चैप्टर हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे बच्चों, ठीक है। और जो भी डाउट हो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना बच्चों कि ये चीज़ हमारे समझ में नहीं आई, ठीक है। और आपका जो भी टॉपिक है बच्चों मुझे बता देना, मैं वो भी पढ़वा दूंगा बच्चों, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं होगी बच्चों, आपको त्रैमासिक का पूरा कोर्स आपको यहाँ पर मिलेगा बच्चों। यहाँ से पढ़ने के बाद आप टॉप करोगे बच्चों, ठीक है। मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ। अब अगर जो जो वीडियो मैं बनाता हूँ वो अगर पढ़ लिए ना बच्चों, मैं नोट्स भी प्रोवाइड करवाता हूँ बच्चों टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। तो उसमें ज़रूर जुड़ना है आपको, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Thank you बच्चों।